तो स्वागत है आप सभी कर मेरे YouTube चैनल में जहां बात करते हैं लेक्रोनिक्स की तो हम इस्टर इलेक्रोनिक्स में कोड्स पढ़ रहे हैं बाइनरी कोड्स पढ़ जिसमें हमने अल्रेडी काफी कुछ देख चुके हैं अभी CD इस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है तो आप जाके देख लिए आई बटन पे में एक आट वीडियो जो इंपोर्टेंट लगते मुझे वह मैं डाल दूंगा तो इस वीडियो में बैसिकली ग्रेकोड के बार में बात करूंगा तो सबसे पहले जानेंगे कि ग्रेकोड है तो 0123 को मुझे रिप्रेजेंट करना तो मैं 00011011 ठीक है यहां पर क्या इश्यू है कि यह बोला जाता है कि ग्रेकोड क्यूं यूज किया है क्यूंकि हमें साइमल्टेनियस बिट चेंज नहीं चाहिए ठीक है जब भी हम काउंटिंग करते हैं तो एक एक नंबर जब हम सेक्षन में देखेंगे ठीक है बट अभी देख लेते हैं कि एक बिट का ही होना चाहिए तो बाइनरी नंबर सिस्टम में क्या है कि सपोज मैं 0-1 काउंट कर रहा हूं तो यह एक बिट चेंज हुआ जब मैं 1-2 काउंट कर रहा हूं तो यह 1-0 हुआ और यह भी 0-1 हो गया मतलब यहां पर दोनों बिट चेंज हो गए तो यह मुझे नहीं चाहिए ठीक है मुझे एक ही बिट चेंज चाहिए हाँ जब 2-3 काउंट किया तो एक बिट है बट 1-2 जब काउंट किया तब इशू आ सकता है वो हम देखेंगे क्यों आएगा नेक्स सेक्षन में तो अब म मैं 1-1 लिख को देता हूँ और इसको 10 देता हूँ ठीक है तो उससे क्या होता है अब देखो यहां से मेरा ॐन MARTIN चेंज है ओके यहां से या भी मेरा ौन Pokber reminis चेंज क्यूंत है और यहां से सभी मेरा 1 भी चेंज है तो क्या कर दिया मैंने जो साइमल्टाइन य misma जो यहां प पर जाना है तो सपोज मैं यह सारे नंबर जो है इसको लिख देता हूं 0000 यह थ्री बिट के लिए आ गया अब मुझे क्या करना है कि ग्रे कोड में यह सपोज चार को रिप्रेजेंट करना है या पांच को छे को किसको भी तो अब काउंटिंग देखो कैसे करेंगे कि यह चा तो मुझे यहां पर वन करना ही पड़ेगा रिप्रेजेंट नेक्स नंबर रिप्रेजेंटेशन के लिए क्योंकि नहीं तो डुपलिकेशन होगा तो यहां पर वन लिखा अब देखो अल्रेडी मैं एक बिट का चेंज कर चुका हूं तो मैं बाकी दोनों बिट क्या रखन पड़ेगा मुझे constant रखना पड़ेगा तो यह 110 हो गया ठीक है अब नेक्स नंबर लिखने के लिए अगें यहां पर तो वन ही लिखूंगा क्योंकि यह 40 आ गए हैं अब 4 वन आएंगे आपको पता ही है अब देखो मुझे यह पता है कि यह दोनों जो नंबर से हैं यह दो सिमिलरली इन दोनों के बीच में वन बित का चेंज है 100 तो इस तरह से मैं बित का ही चेंज आ सकते हो तो यहां पर एक और बिट आएगा यह 8 0 आएंगे और फिर 8 1 आएंगे तो उसका टेबल इस तरह से है तो अब देखो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर ग्रेकोड दिखाए तो आज तक तो आप देखी रहे होगे यह हमने लिखाई या फिर 4 5 6 7 साथ तक तो लिखाई है हमने तो 0100 देखो यह सेम नंबर लिखा हुआ है अब इसी को क्या किया है 15 तक में यह 0000 की जगा 1111 लिख दिया है तो अब देखो यहां पर क्या हो रहा है exactly यह तो मैंने counting करना सिखा दिया आपको अब देखो actually क्या हो कर देखो रहा है यह जो binary नंबर है 0001 1011 इसको मैं ग्रे कोड में कैसे लिख रहा हूं तो एक तरीका और है कि 0 00 को 00 ही लिखेंगे क्यों लिखेंगे यह बताता हूं तो इसमें क्या करते हैं एक सॉल इंग करतें तो दोनों एक जेसेंट बच का एक सॉर्ण करते हैं तो आज wanna have the key bit. थाकि आपको clear, यह जो 1st bit it. किいます लिखना है ठीक है 1st bit as it is लिखना है 0 का 0, अब क्या करना है previously bad union here is a walk 2nd bit it. इन नों का एकस्अच करेंगे 00 क्या होगा यह पिर इन तोनों कप 0 Ε Cheng अब यह वाला लिख लेते हैं ठीक है CC as it is फिर ये दोनों का क्या करेंगे XOR तो 01 क्या हो जाएगा 1 और फिर इन दोनों का XOR करेंगे तो ये दोनों क्या हो जाएगा 110 तो इसलिए ये 010 आए अब कोई भी नंबर उठा लेते हैं suppose 15 उठा लेते हैं 15 का 1111 है तो 1111 का क्या आजाएगा MSB तो 1 आएगा फिर ये 110 फिर ये 110 फिर ये 110 तो इसका ये आ गया simple है कोई भी उठा लो इसमें तो इसमें यही किया गया XOR की गई है अब ये 1010 उठा लो तो 1010 तो ये 1 फिर 101 फिर 011 फिर 101 adjacent bit का XOR करना है simple है अब देखो इसमें एक और चीज़ ध्यान देने वाली है कि यहाँ पे मैं एक line खीचता हूँ rate color से सपोस तो यह देखो यहाँ पे 8 0 और यहाँ पे 8 1 है तो यहाँ पे मैं इस तरह से यह देखो यहाँ पे एक bifurcate कर दिया है अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है अगर आप यह एक reference line मानो तो और MSB को भूल जाओ MSB 0 और 1 यह भूल जाओ बस 3 bit देखो तो यह क्या है 100 और यह भी क्या है 100 ठीक है अब दूसरा color लेते है उसके उपर जाओ 101 यह भी क्या है 101 सबसे उपर चले जाओ यह क्या है 000 और यह क्या है यह भी 000 या बीच में कहीं तो चले जाओ 12 यह 010 ठीक है यहाँ पे भी यह 010 तो यह क्या हो रहे reflection है as it is तो यहाँ पे अगर मैंने एक mirror लगाया यह एक तो यहाँ सीधा है पिर क्या फिर या उल्टा जा रहे थे फिर अब आम क्या करते यहाँ पे 1 लगाते और फिर उल्टा जाते मतलब यहाँ से उपर के तरफ जाते और वही numbers नीचे लिखते तो ये इसको क्या बोलते हैm reflective code बोलते हैं तो यहां पर एंबने दो चीज़े सी कि ये reflective code है तो अब आपको कोई लिखने बोलता है तो आप easily लिख सकते हो पहले ये 4 number लिख दो उसके बाद इसी का उपर चले जाओ फिर एक और 0 लगा दो तो फिर वन लगा दो फिर और ऊपर की तरफ नंबर लिखते जाओ नीचे तो इस तरह से आप लिख सकते हैं और दूसरी चीज क्या सेखी कि दूसरा तरीका है कि कोई भी नंबर को क्या करो अब सबसे इंपोर्टेंट तो ग्रे कोड में इतना ही है अब आता है कि क्यूं यूज करते हैं तो हमने बताया था यह कि इसका मोटिवेशन बिसिकली यह है कि सिंगल बिट चेंज ही होना चाहिए मल्टिपल बिट चेंज होंगे तो इशू आएगा तो क्या इशू आएगा अब हम यह सीखते हैं तो सपोज एक एग्जाम्पल ले लेते हैं सपोज मेरे पास एक सिंपल टू बिट आडर है ठीक है यह तो यह टू-बिट आडर है तो सपोज यह एवन और एजिरो और यह बीवन और बीजिरो ओके तो और इसका 3-bit आउटपूट होगा एक तो वाई-वन वाई-जिरो और एक कैरी ठीक है इस तरह से तो सपोज इनिशली क्या किया इसने 00 यह ए है और यह बी है और यह 01 है सपो दो आउटपूट क्या जिआ हैगा 01 आएगा अब क्या हुआ जो ऐ है मेरा कॉंस्तेंट है सकें केस क نजी 108 अब यह ट्र यह क्या फ्रांस होना है तो अब क्या हो जाएगा आउट बबन आ इसापफूट 10 होना यह चीजाआएगा ऑट यह एक एक सपोरे सपोज यह कहीं तो यह बड़ा सा or what do 22 lyric करके इसको यह भी कुई बड़ा सा बॉक है जो बीजीरो जनेरेट करके इसको दे रहा है ठीक है तो शब्पोस करो कि आपका जो ब्लोग है वह सबब्लक के जस्सका जो बीवन है का डिले कम है ठीक ह है लेस डिले है यह जो ब्लॉक के यह उसका less delay है और यह इसका more delay है ठीक है तो B1 का less delay है मतलब B1 जल्दी पहुंच जाएगा और B0 late से पहुंचेगा तो instead of this अब क्या होगा तो suppose मेरे पास पहले 0 0 0 1 था और output 0 1 था अब यहां पे 0 0 अब देखो B1 का delay जादा है तो यह MSB है और यह LSB है ठीक है तो B1 का delay कम है less delay है न तो B1 change हो जाएगा तो B1 हो गया 1 बट B0 अभी change हुआ नहीं है B0 को 0 होना था इसका delay जादा है पार्थ में इसलिए 1 ही रहेगा कुछ देर के लिए बोल रहा हूं तो output क्या जाएगा 11 फिर थोड़ी देर बाद जब B0 भी आ जाएगा तो यहां पे 00 और यहां पे finally 10 आ जाएगा तो यह output 10 हो गया तो output हमारे पास पहले 01 था बाद में 10 था इंटर्मीडियेट स्टेट भी आया है इसको बोलते हैं फाइनली तो आज आ रहा है न वहले यह circuit में आ जा रहा है भाई अब देखो इसी circuit में थोड़ा सा ट्विक करता हूं अब मैंने क्या बोले यह a1 a0 ना constant नहीं है 00 इसको मैं इस तरह से देफाइन करता हूं कि यह feedback जा रहा है ठीक है यह जो output आया है वह direct एक हो जा रहा है तो अब देखो क्या होगा तो अब यहां पर लिखता हूं मैं तो यहां पर सपोज ए और बी है तो इनिशली 00 है और 01 है ठीक है और यह output 01 है simple है अब क्या होगा ए ए यह output हो जाएगा ना यह feedback जा रहा है तो यह तेमारा यह हो जाएगा तो यह 01 है और बी में similar case डिले है तो अब यह 11 आ गया तो अब 11 एड होगा इसमें ठीक है जू टू डाट डिले लाइक चेंज इन डिले मतलब दोनों का डिले सेम नहीं है तो यह क्या हो जाएगा 110 और यहां पर 110 और यहां प पर यहां पर आएगा और यहां पर क्या हो जाएगा 110 और कैरी पे ओनल आप एक आरने के कारण तर्मीडियट स्टेंट आने के कारण के यह पूरा का पूरा जो आगे के जो यो जो आउक्पूट्वें व मूबश्ट जाएगे because it's actually accumulator accumulator का क्या काम है कि जो output आया उसको वापिस से जोड़ देना वो accumulate कर रहा है output जो हम C में लिखते हैं A is equal to A plus X तो जो भी आएगा वो खुद में वापिस से जोड़ते जाएगा तो accumulator के case में क्या होगा अगर कोई भी intermediate output गलत आया तो वो क्या करेगा आगे के सारे results को affect करेगा इसलिए हमें desirable नहीं है अब देखो अगर मैंने gray code use किया होता तो यहाँ पर एक ही bit का change है न यह 0-1 से 1-0 जाने के बज़ाए 0-1 से 1-1 जाता तो एक bit का ही change है तो उसमें कम delay रखो या जादा delay रखो कोई भी intermediate state आएगा नहीं तो इस type के condition को बोलते है race condition तो race condition क्यों बोलते है क्योंकि यहाँ पर दोनों bit simultaneous change हो रहे है और दोनों में race लगी हुई है कि मैं पहले पहुँच रहा हूँ या मैं पहले पहुँच रहा हूँ तो इस कारण से हमें gray code चाहिए और यह gray code बहुत जादा यूज होता है digital design में तो gray code से क्या होता है हम make sure करते है कि सिर्फ एक हे bit एक बार में change हो जिसके कारण से जो difference in delay है उसका कोई effect ना आए तो I think आपको समझ में आया होगा कि अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे comment section में पूछो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे तो इसको लाइक करो अपने फ्रेंज से शेर करो और बने रहो मेरे चैनल से सब्सक्राइब कर लो और देखते रहो वर्तु शर्मा का चैनल तब तक के लिए have a nice day take care कि अगर वर्तु अगर मेरे वीडियो अगर पब देखते रहो और आपको काईल देखते रहते हैं